अध्याए उन्निस इसके बार मैंने इस स्वर्ग में मानो बड़ी भीड को उजे शब्द से ये कहते सुना के हलिलुया उध्धार और महिमा और सावत हमारे पर में सभी की है क्योंकि उसके निर्णे सच्छे और ठीक है इसे लिए उसने उस बड़ी वहष्या का जो अपने व्यभी चार से प्रक्षी को भ्रष्ट करती थी नियाई किया और उसने अपने दाफों के लोगों का पैटा लिया है फिर दूसरी बार उन्होंने अलेलुया और उसके जलने का धुआ युगानु युग उठता रहेगा और चौवीसों प्राचियों और चारों प्राणियों ने गिरकर परमेश्वर को दंडवत किया जो सिहासन पर बैठा था और कहा आमीन अलेलुया और सिहासन में से एक शब्द निकला के है हमारे परमेश्वर से सब डरने वाले दासों क्या छोटे क्या बड़े तुम सब उसकी स्थुति करो फिर मैंने बड़ी भीर का सा और बहाँ चल का सा शब्द और करजनों का सा बड़ा शब्द सुना हलिलुया इसलिए कि प्रभू हमारा परमेश्वर सर्वशक्तिमान राज्य करता है आओ हम आनंदिक और नगर हो और उसकी स्कूर्दी करें क्योंकि मेंने का बिहाब होचा और उसकी पत्री ने अपने आपको तयार कर लिया है और उसको शुद्ध और चमकदार महीन मलमल पहनने का अधिकार दिया गया क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धर्म के काम है और उसने मुझसे कहा या लिक की धन्यवे हैं जो मेमने के ब्या के भोज में बुला गए हैं फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन है और मैं उसको दंडवत करने के लिए उसके पाउं पर गिरा उसने मुझसे कहा देख ऐसा मत कर मैं तेरा और तेरे भाईयों का संगीद आस हूँ जो एश्व की गवाई देने पर स्ती रहे हैं परमेश्वर ही को दंडवत कर क्योंकि एश्व की गवाई भईशदवानी की आत्मा है फिर मैंने स्वर्ग को खुला हुआ देखा और देखता हूँ कि एक श्वेत घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्य और सत्य कहलाता है और वो धर्म के साथ न्याय और लड़ाई करता है उसकी आखें आग की जौला है और उसके सिर पर बहुत से राजमुकुत है और उसका एक नाम लिखा है जिसे उसको छोड़ और कोई नहीं जानता और वो लुहु से छड़का हुआ वस्त्र पहने है और उसका नाम परमेश्वर का वचन है और स्वर्ग की सेना श्वेत घोड़े पर सवार और श्वेत और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछी पीछे है और जाती जाती को मारने के लिए उसके मुँ से एक चोखी तलवार निकलती है और वो लोहे का राज दंड लिये हुए उन पर राज्य करेगा और वो सर्व शक्ति मान परमेश्वर के भयानक प्रभोव की चल जलाहट की मदीरा के कुंड में डाक रौण देगा और उसके वस्त्र और जांग पर ये नाम लिखा है राजाओं का राजा और प्रभूओं का प्रभू फिर मैंने एक स्वर्ग दूत को सूर्य पर खड़े हुए देखा और उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब पक्षियों से कहा आओ परमेश्वर की बड़ी भ्यारी के लिए इकठे हो जाओ जिससे तुम राजाओं का मास और सरदारों का मास और शक्तिमान पुरुषों का मास और घोडों का और उनके सवारों का मास और क्या स्वतंत्र क्या दास क्या छोटे क्या बड़े सब लोगों का मास खाओ फिर मैंने उस पशू और पृत्वी के राजाओं और उनकी सेनाओं को उस घोडे के सवार और उसकी सेना से लड़ने के लिए इकठे देगा और वो पशू और उसके साथ वो जूटा भविश्य द्वक्ता पकड़ा गया जिसने उसके सामने ऐसे चिन्न दिखाये थे जिनके द्वारा उसने उनको भरमाया जिन्होंने उस पशू की चाप ली थी और जो उसकी मूरत की पुजा कर दे थी ये दोनों जीते जी उस आग की जील में जो गंधक से जलती है डाले गए और शेश लोग उस खोडे के सवार की तलवार से जो उसके मुह से निकलती थी मार डाले गए और सब पक्षी उनके मास से त्रिप्त हो गए